Hello friends, आज हम Net का लहंगा बहुत ज़्यादा घेर के साथ बनाना सीखेंगे। आप इसका घेर देख सकते हैं कितना ज़्यादा है, तो आप बिल्कुल भी वीडियो स्किप ना करें। और ये एक एंगेजमेंट ड्रेस है, अगर आप इसकी फुल पिक्चर देखना चाहते हैं तो उसके लिए मेरे इंस्टाग्राम पेज को फॉलो कर लीजिए। आने वाले टाइम में आपको इसकी फुल पिक्चर देखने को मिलेगी, तो आप इस पेज को फॉलो कर लीजिए। अब शुरू करते हैं। सबसे पहले आप मटेरियल नोट करिए, आपको कितनी कितनी क्वांटिटी में लेना है। तो ये मैंने ब्लाउज़ के लिए अलग से पीस निकाल दिया है, ये लगभग एक से सवा मीटर का है। अब एक से सवा मीटर का मैंने इसलिए निकाला है क्योंकि ऊपर की साइड में इस तरह की एम्ब्रॉयडरी है और बॉटम पे ऐसी है, जैसा कि आप लहंगे में देख सकते हैं, तो इसलिए मैंने इतना निकाला है। अगर आप इसका ब्लाउज़ सीखना चाहते हैं, मैं वो भी बिल्कुल अलग तरीके से बनाऊंगी, तो आप मुझे कमेंट करके बताएं। और ये मेरे पास लहंगे के लिए लगभग चार मीटर का नेट है, ये चार मीटर का है। plain Net लेना है क्योंकि डायरेक्ट अगर आप लाइनिंग पे ये नेट लगा देंगे तो उतनी ज़्यादा खूबसूरती निखर के नहीं आएगी, तो आपको मैचिंग का ही plain Net लेना है। और ये लगभग मैंने 9मीटर का लिया है। फिर आपको मैचिंग का सेंटून कपड़ा लेना है, ये लगभग मेरे पास 7 मीटर है। 7 मीटर इसलिए लिया है क्योंकि दो लेयर जाएंगी और हमारा इसमें can में भी लगेगी थोड़ी सी, तो उसलिए 7 मीटर है। और ये can है मेरे पास 5 मीटर, can बड़े अर्ज़ का है तो 5 मीटर लिया है। सबसे पहले इसकी कलियां कट करेंगे। यहाँ से देखिए कपड़ा हमारा डबल लेयर में है, तो हम इसको ऐसे ही नाप लेंगे। यहाँ से इसकी पूरी जितनी भी लंबाई होगी वो नाप लेंगे कि कितना हमारा घेर बनकर आएगा। तो आपको ऐसे पूरा नाप लेना है। और यहाँ से देखिए मैं इसको डबल लेयर में ही नाप रही हूँ, तो ऐसे इसको पूरा नाप लेंगे। यहाँ तक ये पूरा 60 इंच का आ रहा है, मेजरिंग टेप 60 इंच का होता है। अभी भी हमारे पास कपड़ा बचा हुआ है तो हम इसको इधर से और नाप लेंगे। ये देखिए लगभग, तो बाकी का ये 11 इंच का आ रहा है, इधर से 60 था और बाकी का 11, तो टोटल हो गया 71। अब आप क्या करें, मैं आपको बिल्कुल सिंपल तरीके से बता रही हूँ जिससे आपको कोई भी कंफ्यूजन नहीं होगा। यहाँ से ये देखिए डबल लेयर है, तो हम इसको सेंटर से हाफ कर देंगे।
देखिए, नेट का लहंगा आप कली में इसलिए बनाइए क्योंकि अगर आप कली में बनाते हैं तो आपके बॉडी का शेप बहुत अच्छा आएगा। जिनकी वेस्ट का साइज़ हल्का होता है वो अगर इस तरह का प्लेट्स देते हुए बनाते हैं तो उनमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं आती है वेस्ट पे। लेकिन अगर जिनकी वेस्ट थोड़ी सी भी हैवी होती है और वो इस तरह का से प्लेट्स में बनाते हैं तो वेस्ट और ज़्यादा हैवी लगने लगती है, जिससे बॉडी का शेप अच्छा बिल्कुल भी नहीं आता है। तो आप ऐसा कली में बनाए लहंगा, ये बिल्कुल सेलिब्रिटी स्टाइल लगता है। अब एक लेयर आपके फ्रंट में लग जाएगी, ये हमारे पास एक साइज़ की दो हो गई, एक लेयर फ्रंट में लगेगी और एक लेयर बैक में। तो मैं आपको पहले एक लेयर की कली कट करना बताऊंगी। फैब्रिक की फुल लेंथ नापी हमने इकहत्तर और इसे हम टोटल बारह कली में बनाएंगे, छः फ्रंट में रहेंगी, छः बैक में रहेंगी। मैं आपको एक लेयर में कली निकालना बताऊंगी तो छः एक में निकलेंगी और छः हमारी दूसरी में निकलेंगी। तो इकहत्तर को छः से डिवाइड कर देंगे, ये आया 11.8। नीचे से कली की विड्थ 11.8 रहेगी। तो ये नीचे का मेथड है, अब इसको कैंसिल कर देंगे और आपको अब वेस्ट का साइज़ लेना है। तो मेरे में फुल वेस्ट है तीस इंच, जिसमें चार इंच की लूजिंग रखेंगे तो ये हो गया चौंतीस। अब चौंतीस को डिवाइड कर देंगे बारह से। इसे हम बारह कली से ही डिवाइड करेंगे क्योंकि तभी हमारी कलियां परफेक्ट निकलेंगी। जितनी आपकी कमर का साइज़ हो उसमें लूजिंग रखें और जितनी कली से आप बनाए लहंगा उतने से डिवाइड कर दें। तो ये आया टू पॉइंट एट, इसमें प्लस वन कर देंगे तो आया थ्री पॉइंट एट। एक इंच हमने सीम अलाउंस का रखा है। तो एक कली की विड्थ ऊपर से थ्री पॉइंट एट रहेगी और नीचे से हमने इलेवन पॉइंट एट निकाली, उतनी रहेगी। कटिंग पहले एक कली की पेपर पर करेंगे, इससे बहुत अच्छी फिनिशिंग आएगी। और आप फैब्रिक में देखिए नीचे के लिए बॉर्डर है और इस तरह की किनारी बनी हुई है, तो नीचे से हमें कोई भी सीम अलाउंस का मार्जिन नहीं चाहिए, सिर्फ हमें वेस्ट पे चाहिए होगा। तो फुल लेंथ हमारी इसमें रहेगी साढ़े चालीस इंच, जिसमें दो इंच की बेल्ट लगाएंगे, दो इंच लेंथ माइनस कर देंगे तो लेंथ बची साढ़े अड़तीस इंच। आधा इंच वेस्ट पे सीम अलाउंस का लेंगे तो लहंगे की लेंथ उनतालीस इंच कट करेंगे, सॉरी कली की लेंथ यहाँ से उनतालीस इंच नाप लेंगे। पेपर की लेंथ उनतालीस इंच ली है मैंने। अब इसे सेंटर से फोल्ड कर दें।
फिर इसे खोल दें। ये देखिए लाइन, इसका सेंटर पॉइंट हमें मिल गया है। अंदाजे के लिए मैं इसी पे लाइन ड्रॉ कर दे रही हूँ। ऊपर से कली की विड्थ हमने निकाली 3.8, मतलब ये पौने चार हो गया। तो पौने चार का इस तरह से आधा कर देंगे और इसको यहाँ से रखेंगे, यहाँ से पौने चार पे लगाएंगे, फिर इसको यहाँ से खोल देंगे ऐसे और यहाँ पे लगा देंगे। तो ये देखिए हमारा पौने चार इंच का निशान ऐसे लग गया है। ये सेंटर की लाइन है तो मैं यहाँ पे भी लाइन ऐसे बना दे रही हूँ। नीचे से कली की विड्थ हमने निकाली 11.8, तो ये हमारा पौने बारह हो गया टोटल। यहाँ से पेपर की लेंथ मेरी पूरी पौने बारह इंची है, देखिए बिल्कुल पौने बारह ही है, दोनों तरफ से पेपर बिल्कुल बराबर है। अदरवाइज़ अगर आपका पेपर नहीं बराबर होता तो आप क्या करते, आपको पौने बारह का ऐसे हाफ करना होता, जैसे हमने वेस्ट पे लगाया, यहाँ पे ऐसे पौने बारह पे लगा देते, फिर इसको ऐसे खोल देते और उधर के लिए लगा देते। ये आपका सिंपल मेथड हो गया। अब इस लाइन को यहाँ से इस पॉइंट से मिलाएंगे और इस, यहाँ से बिल्कुल इस पॉइंट से मिलाएंगे। एक कली हमारी ड्रॉ हो गई है इस तरह से। अब इन दोनों निशानों पे कटिंग करेंगे। अब जो हमने लेयर निकाली थी अभी, इस लेयर को लेंगे और इसे सिंगल बिछा लेंगे। तो फ्रेंड्स देखिए आपको क्या करना है, मैंने सिंगल नेट बिछाई है और नीचे से कली को बिल्कुल बराबर रखा है। इस तरफ से पेपर मेरा बिल्कुल बराबर रखा है और कली का जो सेंटर पॉइंट है बिल्कुल सीधा रखना है आपको पेपर ऐसे। मैंने बिल्कुल देखिए सीधा रखा है। इधर से इतना स्पेस छूटेगा क्योंकि कली हमने सेंटर पे लेके कट किया है वेस्ट पॉइंट। तो ऐसे इसको रखते हुए साइड से बिल्कुल बराबर इसी के कटिंग करेंगे। आपको इसी तरह से रिपीट करते हुए कलियां कट करनी है और इसमें सिर्फ छः कली ही निकलेंगी, क्योंकि जैसे मैंने आपको तरीका बताया तो वही तरीका लेके हमने कट किया है पूरी विड्थ नाप के। तो ऐसे आप एक एक कली रखते हुए कट कर लें। इसके बराबर मैंने दोनों लेयर पे सभी कलियां कट कर ली हैं। यहाँ पे टोटल मेरे पास बारह कली हैं और ये देखिए बिल्कुल पेपर के बराबर ही कट करी हैं।
यहाँ से सिर्फ आप दो कली लें। इसका सीधा साइड देखिए अंदर के लिए है, तो ये कली इसी तरह से रखेंगे। अब इसको सिंपल यहाँ से स्टिच कर देंगे। सभी कली आपस में अटैच कर दी हैं और यहाँ से देखिए डबल लेयर में रखा है। ये पूरी बारह कली हैं और ये आपस में सारी ही कलियाँ अटैच हैं। मेन लेयर तो हमारी रेडी है। अब प्लेन नेट का घेर बनाएंगे। नेट को सिंपल फोल्ड करके रखा है। ये पूरा 9 मीटर नेट लिया है, मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया था। और आप इस नेट की लेंथ देख लीजिए, यहाँ से मैंने मेजरिंग टेप को रखा है। यहाँ तक देखिए नेट की लेंथ कम से कम बावन इंच लगभग आ रही है, तो इसकी लेंथ काफ़ी ज़्यादा है। अब इसमें से हम लेंथ वाइज कटिंग कर लेंगे और ये हम तीन लेयर में बनाएंगे। अब आपको वही इस पेपर की कली लेनी है। इसकी लंबाई उनतीस उनतालीस इंच आ रही है। नेट की भी लेंथ हम सेम उनतालीस इंच में ही कट करेंगे। तो देखिए उनतालीस इंच हमारी कली की लेंथ निकली। इसको डिवाइड कर देंगे तीन से, क्योंकि हम तीन लेयर में इसकी घेर तैयार करेंगे। तो तीन से डिवाइड करेंगे, लेंथ निकली तेरह। इसमें एक इंच सीम अलाउंस का लेंगे तो ये चौदह निकला। तो एक लेयर हमारी चौदह इंच की लेंथ में कट होगी। साइड में नेट की किनारी बनी होती है, तो ये वाला पोर्शन सीधा करके निकाल देंगे। यहाँ से इसको सीधा किया, कट कर देंगे। यहाँ से चौदह इंच नापेंगे तो चौदह इंच यहाँ पे आ रहा है, निशान लगाएंगे। फिर यहाँ से चौदह इंच लंबाई नाप लेंगे। पहले इन दोनों पे कटिंग कर देंगे। 9 मीटर की एक लेयर निकल आई, ये दूसरी निकल आई। यहाँ से फिर चौदह इंच लंबाई नाप के निशान लगाएंगे। तो ये तीसरी लेयर भी हमें मिल गई है। और यहाँ से अब इसकी लंबाई नाप लेंगे, ये कितनी बच रही है। ये लेंथ छोटी है तो ये यूज़ नहीं होगी हमारी, इसको साइड कर देंगे, ये हमारे किसी और काम में आ जाएगी। तीन लेयर हमें मिल गई है इससे। अब एक लेयर पहले खोल देंगे। सिंगल लेयर रखनी है नेट की और ऐसे महीन महीन गैदर बनानी है।
ऐसे गैदर आपको बनानी है पूरे में। तो गैदर बना के मैंने पूरी फ्रिल तैयार कर ली है और आप देख सकते हैं इसमें थोड़ी सी कम गैदर पड़ी है, मतलब थोड़ी दूर दूर पे डाली है। ये मैं आपको स्टेप बाय स्टेप एक्सप्लेन करती रहूँगी इसमें क्यों डाली है, लेकिन ये हमारी पहली फ्रिल है। तो यहाँ पे इसको मैंने पूरा फैला के रखा है। अब जो हमारे हमने पहली फ्रिल ये बनाई है, इस पहली फ्रिल को वेस्ट से मिलाते हुए इसको अटैच कर देंगे। इसको यहाँ से मिलाते हुए वेस्ट पे अटैच कर देंगे इस तरह से। अभी मैंने फ्रिल कट नहीं करी है, पहले आपको पूरी फ्रिल एक साथ बना लेनी है और आपको इसकी वेस्ट से मिलाते हुए अटैच करना है। यहाँ तक ये फ्रिल आ रही है, यहाँ तक अटैच करने के बाद जो हमारी एक्स्ट्रा की फ्रिल बच रही है, पहले हम इसको यहाँ तक अटैच कर देंगे, बाद में ये एक्स्ट्रा फ्रिल यहाँ से कट कर देंगे। फर्स्ट लेयर हमारी अटैच हो गई है और यहाँ तक अटैच करने के बाद मैंने एक्स्ट्रा फ्रिल जो बची थी उसको कट कर दिया है। अब इसके नीचे हम सेकेंड लेयर लगाएंगे, तो वो मैं आपको बताती हूँ कैसे लगानी है। सेकेंड लेयर लगाने के लिए जो हमारे पास इससे कट करी थी फ्रिल एक्स्ट्रा बची थी उसे ही लगाएंगे। तो यहाँ पे इसको ऐसे रख देंगे इसके ऊपर, सिंपल देखिए इस तरह से रखना है। इसको आधा इंच का मार्जिन दबाते हुए ऐसे रखते जाएंगे और इसी शेप में इस तरह से इसको अटैच कर देंगे। ऐसे आपको पूरे में लगा देनी है। दूसरी फ्रिल जैसे लगाई है बिल्कुल वैसे ही तीसरी फ्रिल भी लगा दी है। और आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, इसमें गैदर कम पड़ी है पहली वाली में, दूसरी में इसके अकॉर्डिंग ज़्यादा है और तीसरे में मैंने बहुत ज़्यादा महीन महीन सी गैदर डाल के फ्रिल लगाई है, क्योंकि हमें सबसे ज़्यादा वॉल्यूम बॉटम पे ही देना है लहंगे में। और अगर आप यही सेम चीज़ फर्स्ट लेयर में और सेकंड लेयर में कर देंगे तो आपका नेट भी ज़्यादा यूज़ होगा, क्योंकि नीचे से लेंथ काफ़ी बढ़ जाएगी। तो इतनी जितनी लेंथ बढ़ेगी उतनी ही लेंथ में आपको ये वाली फ्रिल लगानी पड़ेगी, उससे नेट की लागत भी ज़्यादा लगेगी और यहाँ पे वेस्ट पे काफ़ी हैवी भी हो जाएगा। और आप इस तरह से अगर लगाएंगे तो आप देख सकते हैं डार्क टू लाइट शेड आ रहा है, ये बहुत अच्छा लग रहा है और वॉल्यूम भी नीचे ही हमें ज़्यादा देना है, तो इस तरीके से लगाएं। इसी तरीके से देखिए तीसरे में भी लगा दी है, तीनों फ्रिल हमारी लग गई हैं। अब हम कैन की लाइनिंग बनाएंगे। अब यहाँ पे हमने सेंटून की लाइनिंग बिछाई है और इस तरफ से ये देखिए फोल्डेड साइड है और इस तरफ से ओपन साइड है, इसको डबल लेयर में बिछा के रखा है। अब इस तरफ से फैब्रिक के फोल्डेड साइड से ऐसे फोल्ड करना है।
इस कोने से वेस्ट की मार्किंग करेंगे। तो वेस्ट हमने लूजिंग के साथ तैयार रखी है चौंतीस इंच। चौंतीस का चौथाई हुआ साढ़े आठ इंच। साढ़े आठ इंच इस तरह से नाप लेंगे, जहाँ पे हमें साढ़े आठ इंच मिल रहा है वहाँ पे निशान लगाएंगे। अब इस कोने से यहाँ तक की लंबाई नापेंगे, ये कितनी लंबाई आ रही है, ये आ रही है साढ़े नौ इंच। तो साढ़े नौ इंच पे यहाँ से भी निशान लगाएंगे। इसको कट करके निकाल देंगे। अब पेपर की कली लेंगे और इसकी लेंथ हमने उनतालीस इंच कट करी थी। लाइनिंग की लेंथ इससे एक इंच छोटी कट करेंगे। इस कटिंग से अड़तीस इंच लेंथ नाप लेंगे। यहाँ पे देखिए अड़तीस इंच लेंथ मेरी बिल्कुल परफेक्ट आ रही है। अब देखिए यहाँ से मैं इसी कटिंग से अड़तीस इंच की लंबाई नापते हुए निशान लगा दे रही हूँ। सेम निशान पे कटिंग कर देंगे। यहाँ से देखिए फ्रेंड्स, ऊपर वाली लेयर की इतनी कटिंग छोटी पड़ रही है, तो जो हमारा साइड से एक्स्ट्रा कपड़ा बचा है कटिंग में, इसको यहाँ पे जोड़ डाल देंगे। पहले तो हम इस कपड़े को इधर से बराबर करेंगे। अब इसको यहाँ से ऐसे रखेंगे। आधा इंच मैंने ऊपर चढ़ा के ही रखा है इसके, क्योंकि यहाँ पे हमारा जॉइंट लग जाएगा, तो इसको ऐसे रखा है। इधर से भी ये कपड़ा खुला हुआ है तो हम यहाँ से भी जॉइंट डाल देंगे। तो इधर से थोड़ा सा निकाल के रखा है आधा इंच, और आधा इंच इधर से भी चढ़ा के रखा है। आगे तक इसको ऐसे ही रखना है बिल्कुल। देखिए बिल्कुल कवर हो गया है। अब आपको हल्की सी शेडो दिख रही होगी, जो हमारी कटिंग है नीचे वाली लेयर की, बिल्कुल उसी के बराबर कटिंग कर देंगे। अब देखिए फ्रेंड्स हम क्या करेंगे, ये वाला हिस्सा इधर से तो खुला हुआ है, तो पहले हमें यहाँ से जॉइंट लगाना है जो कि हमने बाहर के लिए निकाला था, क्योंकि ये वाली लेयर यहाँ से जॉइंट है, तो इसमें पहले जॉइंट लगा देंगे और उसके बाद इसको सेम यहाँ पे अटैच कर देंगे जैसे रखा था। यहाँ पे मैंने जॉइंट डाल दिया है और बिल्कुल इसी के बराबर सेम इसी तरह आपको दूसरी लेयर इसकी बना लेनी है। एक देखिए मैंने और लेयर बिल्कुल इसी के बराबर कट करी है, लेंथ इसी के बराबर है, बिल्कुल सेम ऐसी एक और कट करी है।
इसमें आपको क्या करना है, नीचे से कपड़ा फोल्ड करना है। मैंने नीचे से कपड़ा फोल्ड कर दिया है। अब ये वाली लेयर एक हटा देंगे। इसमें कपड़ा आपको फोल्ड नहीं करना है, इसको खोल देंगे पूरा। नीचे से इसको फैला के रखें। फिर आपको कैनवास से सीधी पट्टियाँ कट करनी है। मैंने कुछ पट्टियाँ इसमें कट कर ली हैं सीधी। इसकी विड्थ आपको पाँच इंच लेनी है। ये कैनवास आपको घेरे में नीचे के लिए अटैच करनी है। तो यहाँ से देखिए, नीचे से आपको आधे इंच का मार्जिन छोड़ देना है। यहाँ से आधा इंच का मार्जिन छोड़ते हुए कैनवास को ऐसे रखेंगे और गोलाई में इसको अटैच करेंगे। अब ये पट्टी तो सीधी है और घेरा हमारा गोलाई में है, तो देखिए जब आप इसको नीचे से ऐसे लगाएंगे, नीचे से आधे इंच का मार्जिन छोड़ते हुए इसको प्लेस करें इस तरह से। जब आप इसको ऐसे रखेंगे तो जहाँ पे देखिए झोल पड़ रही है, अब आप यहाँ पे देख सकते हैं फ्रेंड, यहाँ पे मेरी झोल पड़ रही है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, इसको इस तरह से दबाते हुए ऊपर से प्रेस लगा देंगे, जिससे ये बिल्कुल चिपक जाएगी और ये पूरे घेरे में ईज़िली आपकी चिपकेगी। यहाँ से देखिए, फिर यहाँ पे हमारी झोल पड़ रही है, तो यहाँ से फिर इसको ऐसे दबा देंगे और इस पर प्रेस चला देंगे। ऐसे ये पूरे घेरे में ईज़िली चिपकती चली जाएगी और इसको पूरा हम राउंड में चिपका देंगे। इसीलिए मैंने कुछ दो से तीन पट्टी और कट करी हैं। तो पूरे घेरे में मैंने कैनवास अटैच कर दी है, आप देख सकते हैं। फिर मैंने लाइनिंग से कुछ सीधी पट्टियाँ कट कर ली हैं। अब इस पट्टी से कैनवास को कवर करेंगे। ये पट्टी मैंने साढ़े छः इंच की विड्थ में कट करी है। सभी पट्टियाँ पहले आपस में अटैच कर दें फ्रेंड्स। उसके बाद आप इसको नीचे की तरफ से पहले रखें। पहले इसको नीचे से मिलाते हुए रखेंगे और यहाँ से सिलाई लगाएंगे। हमने आधे इंच का मार्जिन छोड़ा है। यहाँ से कैनवास के बिल्कुल किनारे से इस पॉइंट पे आपको सिलाई लगानी है और जब आप यहाँ से सिलाई लगा दें, फिर उसके बाद इसको हम सीधी तरफ ऐसे पलट देंगे। ये देखिए इस तरह से हमारा पलट जाएगा। ये मार्जिन हमारा ऐसे सीधा हो जाएगा। फिर इसको ऐसे सीधा कर देंगे और ऊपर से कपड़े को पलटते हुए जहाँ तक कैनवास कवर हो रही है वहाँ तक इसको ऐसे कवर कर देंगे और इसी शेप में इसको पूरा अटैच करेंगे।
पूरे में पट्टी लगा के कैनवास को कवर कर दिया है, बिल्कुल भी कैनवास अब नहीं दिख रही है। और देखिए पट्टी भी हमारी सीधी कट थी तो और घेर हमारा गोलाई में है। तो जैसे मैंने आपको कैनवास अटैच करना बताया, सेम वैसे ही जहाँ पे आपकी झोल आएगी, यहाँ पे जैसे मेरी झोल आई तो मैंने एक प्लेट डाल दी यहाँ पे और फिर सिलाई लगा दी। फिर आगे के लिए थोड़ा सीधा सिला, यहाँ पे झोल आई तो यहाँ पे भी सिलाई डाल दी। तो इसी तरह से तो जहाँ जहाँ पे झोल आई वहाँ पे प्लेट डालते हुए इसको अटैच किया है तो ये ईजिली पट्टी अटैच हो गई है। आपको पूरी पट्टी ऐसे ही अटैच करनी है। अब इसी तरफ से इसके ऊपर can अटैच होगी, तो कैन के लिए आपको पहले एक निशान 12 इंच पे लगाएंगे, इस तरफ से 12 इंच पे। यहाँ से देखिए ऐसे 12 इंच पे पूरे घेरे पे नाप के निशान लगा देना है। तो ये निशान मैंने आगे तक पूरे घेरे में लगा दिया है, पूरे में इसको लगा दिया है। अब घेर को मैं इस तरफ से घुमा ले रही हूँ, इसे मैंने वेस्ट की तरफ से घुमा लिया है। अब यहाँ से यहाँ से 11 इंच पे लगा देंगे। देखिए मैंने 11 इंच पे लगाया है। और ये चीज़ आपको आगे तक करनी है पूरे कपड़े पर। यहाँ से 11 इंच पे नापते हुए लगाएंगे। आप सोच रहे होंगे फ्रेंड्स मैंने ऊपर से 11 पे और नीचे से 12 पे ही क्यों लगाया है, तो ऐसा कोई भी मेरा मतलब स्पेशली मेथड नहीं है कि मतलब आपको इतने पे ही निशान लगाना है। मैंने एक अपने अंदाजे से लगा दिया। जैसे हम यहाँ से अपनी पहली कैन की लेयर अटैच करेंगे और इस वाले निशान पे दूसरी लेयर अटैच करेंगे, तो मतलब क्या होगा, ये यहाँ से इतना एरिया छूट जाएगा और यहाँ से हमारे लहंगे में वॉल्यूम आ जाएगा। अच्छा, तो मैंने सिर्फ इतना एरिया छोड़ते हुए यहाँ से लगा दिया है। तो आप एक अपने लहंगे पे अंदाज़ा सेट कर सकते हैं। आप लहंगे में लगभग इतनी लेंथ छोड़ते हुए कैन को यहाँ पे लगाएं, फिर चाहे तो आप इसकी हाफ लेंथ पे लगा दें। तो देखिए मैंने एक अंदाज़ा ले लिया है, इसका आधा कर लिया है, तो इस तरीके से लगाया है। ऐसा कोई भी स्पेशली मेथड नहीं है, आप चाहें तो ऐसे ही लगा दें, नहीं तो मैंने आपको तरीका तो बता ही दिया है। अब आगे तक मैं यही निशान 11 इंच पे लगा दूंगी और इसी तरह से इस निशान को पूरे कपड़े पर बराबर करना है। तो ये निशान मैंने ऊपर तक पूरा देखिए बराबर कर दिया है, पूरे में लग गया है निशान। अब इस लेयर को ऐसे ही साइड कर देंगे। पहले हम अपनी कैन की कटिंग करेंगे। तो कैन मैंने पूरा खोल लिया है और आप इसकी फ्रेंड्स लेंथ देख सकते हैं, इसकी लेंथ कितनी ज़्यादा है।
इसकी लेंथ बहुत ज़्यादा है, ये बड़े अर्ज़ का कैन है, आप बड़े अर्ज़ का कैन लें, इससे आपको ज़्यादा फ़ायदा होगा। तो यहाँ पे मैंने कैन पूरा 5 मीटर लिया है, जो कि मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया था। और आपको मैं बता देती हूँ कैसे 5 मीटर है। अगर आप कैन ख़रीदने जाएंगे तो कैन 1 मीटर की विड्थ में फोल्ड होता है। तो आप देख सकते हैं 1, 2, 3, 4 और 5, ये 5 लेयर में फोल्ड है, 1 मीटर की विड्थ में है ये। तो ये सीधा सीधा 5 मीटर हो गया। इसका हिसाब तो आपको लग गया है। अब इसको कैसे कट करेंगे, तो सबसे पहले जो कैन में किनारी बनी होती है इसको कट करके निकाल देंगे। पूरी किनारी कट कर दी है। अब इस तरफ से 12 इंच की लंबाई नापेंगे, पूरा सीधा कर देंगे। अब इसी निशान पे कट कर देंगे। ये वाली लेयर नीचे लगाएंगे और जो इसकी दूसरी लेयर बची है, ये अभी इतना बचा हुआ है, इसे हम डबल में लगाएंगे। तो पहले देखिए इसको इधर से घुमा ले रहे हैं और इधर से भी इसकी किनारी निकाल देंगे। अब इस पूरे कैन को खोल दें। कैन काफ़ी हार्ड होता है, इसलिए थोड़ी दिक्कत हो रही है इसे फोल्ड करने में। मैंने इसको ऐसे फैला लिया है जिससे आपको आसानी से समझ में आए। यहाँ से यहाँ से 16 इंच पे आप निशान लगा लें और इसको यहाँ से ही फोल्ड कर देंगे। थोड़ा सा can fold करने में दिक्कत आ रही है क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा हार्ड होती है, लेकिन मैं फिर भी आपको समझाने की पूरी कोशिश कर रही हूँ। I hope आपको समझ में आएगा। तो मैंने वही 16 इंच के निशान से इसको फोल्ड कर दिया है। अब इसको यहाँ से सीध में ऐसा फोल्ड कर देंगे, इस तरह से फोल्ड कर देंगे और यहाँ से एक सिलाई लगा देंगे, जिससे ये कैन हमारा डबल लेयर में तैयार हो जाएगा। तो पहले हम इतना कर लेते हैं, उसके बाद आपको दिखाते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, नीचे की तरफ अब डबल कैन हो गई है और ऊपर की तरफ सिंगल लेयर हो गई है। पूरे में ऐसे सिलाई लगा दी है। अब इसमें हम बॉक्स प्लेट बनाएंगे, तो मैं आपको प्लेट्स डालना बताती हूँ। और प्लेट्स हमारी जिस तरफ से सिंगल लेयर है इस तरफ के लिए पड़ेगी, तो इस पॉइंट से प्लेट डालेंगे। अब इसमें इस तरह से बॉक्स प्लेट बनाएंगे। साइड से आधा इंच का मार्जिन छोड़ते हुए प्लेट बनानी है।
जैसे हमने एक प्लेट बनाई है, सेम ऐसे आपको प्लेट रिपीट करनी है और आपको पहले पूरे में प्लेट्स डाल देनी है। तो अब आपको वही लाइनिंग बिछा लेनी है जिस पे हमने निशान लगाया था। और ये देखिए फ्रेंड्स, पूरे में मैंने गैदर बना दी है। इस तरह से पूरी बॉक्स प्लेट बना ली है। और ये वाली लेयर जो हमारी लंबी वाली है, इसमें आपको बहुत पास पास बॉक्स प्लेट बनानी है। बिल्कुल भी गैप नहीं दिया है मैंने, पूरे में एक बराबर बनाई है। आप अगर डायरेक्ट इसे लाइनिंग पे अटैच करेंगे बॉक्स प्लेट बनाते हुए तो आपको बहुत दिक्कत आएगी, लेकिन अगर आप पहले बॉक्स प्लेट बना लेंगे तो आपको बिल्कुल भी दिक्कत नहीं आएगी। अब हमने जो निशान लगाया है ये वाला, इसी निशान के ऊपर इसको अटैच करना है। ऐसे बराबर रखेंगे इस निशान के ऊपर और बिल्कुल इसी निशान पे रखते हुए इसको अटैच करेंगे। ये देखिए इस तरह से। ऐसे आपको can अटैच करने में बहुत आसानी होगी क्योंकि हमने प्लेट्स तो पहले ही बना लेनी है। अब हमें सिंपल इस निशान पे इसको अटैच करते हुए जाना है और आपको ये प्लेट्स लगाने का तरीका और अंदाज़ा भी मिल जाएगा। मैंने बिल्कुल जितनी हमारी इस घेरे की विड्थ है यहाँ तक, इसके दूसरे छोर तक, जहाँ तक इसकी विड्थ है बिल्कुल इसी के बराबर मैंने ये वाली फ्रिल बना ली है। कैन की लेयर मैंने यहाँ तक इसकी बिल्कुल बना ली है विड्थ के बराबर, ताकि ये छोटी लंबी बिल्कुल भी ना पड़े। ये वाली आप बाद में लगाएं, सबसे पहले नीचे वाली लगाएंगे। तो पहले मैं इसको हटा देती हूँ। और जो हमने 12 इंच की लेंथ में बनाई थी ये वाली, इसमें देखिए आपको क्या करना है, ये नीचे से पैरों में चुभेगी तो आपको लाइनिंग की किनारी इसमें लगा देनी है, बिल्कुल फिनिशिंग के साथ लगानी है जैसे हमने कैनवास में लगाई थी। तो इस तरह से ये बिल्कुल फिनिशिंग में बनेगा। और इसमें देखिए फ्रेंड्स, सेम बॉक्स प्लेट डालनी है आपको, लेकिन इसमें मैंने बॉक्स प्लेट थोड़ी दूर दूर डाली है क्योंकि नीचे की साइड में तो ऑलरेडी काफ़ी फूल जाएगा, वो मैं आपको अभी लास्ट में दिखाऊंगी। इसको नीचे की तरफ अटैच करेंगे तो मैं इसको यहाँ से ऐसे घुमा ले रही हूँ। पहले आप नीचे वाली लेयर लगाएं तो आपको कैन लगाने में आसानी होगी, वरना कैन लगाने में काफ़ी प्रॉब्लम आएगी अगर आपने पहले ऊपर वाली लगा दी। अब देखिए हमने जो ये वाला निशान लगाया है, बिल्कुल इसी निशान पे इसको रखेंगे इस तरह से और इसी निशान पे रखते हुए इसको लगा देंगे।
बिल्कुल इसी निशान पे इसको सिल देना है। और इसकी भी लेंथ मैंने जितनी इसमें हमने निशान लगाया है, जितनी इसकी विड्थ है, बिल्कुल बराबर बनाई है। तो अब आपको सिंपल यही प्रोसेस करना है, इस निशान के ऊपर रखते हुए इसको लगा देंगे। तो मैंने पूरे में कैन को अटैच कर दिया है, यहाँ से देखिए। अब आपको फोल्डिंग वाली कैन पट्टी लेनी है और इसको इस तरह से जॉइंट पे रख देंगे। आधी इस तरफ रहेगी ऐसे जॉइंट पे और आधा जॉइंट कवर करते हुए ऊपर रहेगी, देखिए इस तरह से। और इसको इसी तरह से रखते हुए एक बराबर में देखिए ऐसे ऐसे रखते हुए इस कैन पट्टी को जॉइंट पे लगा देंगे। ऐसे ये जॉइंट कवर हो जाएगा। पहले मैंने छोटी वाली कैन की पट्टी लगा दी है और उसके बाद जो हमने ऊपर निशान लगाया था उसके ऊपर बड़ी वाली लगा दी है। और देखिए आप यहाँ से फोल्डिंग वाली कैन इस तरह से पूरे में लगा दी है। लाइनिंग की दूसरी लेयर बनाई थी वो इसके ऊपर रख देंगे और इसको वेस्ट से मिलाते हुए अटैच कर दें। ऐसे मिलाते हुए इसको अटैच कर दें। और साथ में फ्रेंड्स मैंने नेट की भी लेयर रखते हुए वेस्ट से मिला के इसको अटैच कर दिया है। और अब ये पूरा लहंगा हमारा यहाँ तक रेडी हो गया है। ये काफ़ी हैवी हो गया है तो मुझे थोड़ा सा दिखाने में दिक्कत भी आ रही है। तो अब आपको क्या करना है, अब आपको सिंपल इसको साइड से अटैच कर देना है और साइड में अपनी जिप वगैरह लगा देनी है। तो ये इतना ज़्यादा हैवी हो गया है कि मुझे आपको दिखाने में थोड़ी सी दिक्कत भी आ रही है। तो आप साइड से कैसे इसको अटैच करते हैं, जिप कैसे लगाते हैं, उसके लिए मेरी इस वीडियो को देखिए जिसमें आपको मैंने डिटेल में सिखाया है। और बाकी मैं आपको इसकी बेल्ट लगाना बताती हूँ। अब बेल्ट बनाने के लिए आपको लाइनिंग से सीधी पट्टी कट कर लेनी है और बेल्ट की लेंथ हमने माइनस करी थी दो इंच, आधा इंच सीम अलाउंस का लेंगे, ढाई इंच हुआ इसका डबल कर लेंगे तो पाँच इंच की लेंथ में मैंने ये पट्टी ली है। और जितनी आपकी वेस्ट का साइज़ होगा उतनी लेंथ में लेनी है। अभी ये एक्स्ट्रा है, बाद में मैं इसको कट कर दूंगी। फिर देखिए जब हमने कलियां कट करी थी मेन फैब्रिक से तो साइड की कटिंग में ये कपड़ा ऐसे बच गया था। अब इसको हम यूज़ करेंगे बेल्ट में, तो यहाँ से इतना मार्जिन लेते हुए इसको ऐसे निकाल देंगे। ये देखिए इस तरह से ये निकल आई है। अब ऐसे ही कुछ और भी हैं तो इनसे हम कट कर लेंगे।
इस तरह से आपको बाकी और कट कर लेनी है। फिर देखिए ये यहाँ पे ऐसे अटैच हो जाएगी तो बिल्कुल पट्टी सीधी आएगी। तो इसको इसके ऊपर ऐसे रख देंगे जैसे हम क्रॉस पट्टी अटैच करते हैं, यहाँ पे सिलाई लगा दें। तो यहाँ पे मैंने इस तरह से पट्टी पूरी बना ली है और ये पट्टी सीधी तरफ से नीचे से रखेंगे बराबर मिलाते हुए, ऊपर से आधे इंच का मार्जिन फोल्ड करके इसको ऐसे अटैच कर देंगे, ऐसे पूरे में इसको लगा देंगे। तो ऐसे मैंने पूरी पट्टी बना ली है। साइड से जिप को खोल देंगे और बेल्ट को यहाँ से इतना बाहर के लिए निकाल के रखेंगे और पहले इसको इस तरफ से यहाँ पे अटैच कर देंगे राउंड में। जो एक्स्ट्रा बेल्ट पड़ेगी वो उसे कट कर देंगे और इसको यहाँ तक अटैच कर दें। अभी ये बेल्ट अंदर की तरफ से अटैच है, अब इसको ऐसे रख देंगे और फिर साइड से ये एक्स्ट्रा मार्जिन जो है वो उसको अंदर के लिए पलट के पहले यहाँ पे एक सिलाई लगा लेंगे आप। फिर इधर से आधा इंच फोल्ड करेंगे और इसे फोल्ड करके इसी वाली सिलाई के ऊपर रख देंगे। इसको फिर ऊपर से भी ऐसे अटैच कर देंगे। तो ये बेल्ट हमारी ऐसे रेडी हो जाएगी। तो ये पूरे में ऐसे अटैच कर दें।
अब ये पूरा लहंगा बन गया है फ्रेंड्स, और आप इसका घेर देख सकते हैं कितना ज़्यादा आया है। मैंने पूरी कोशिश करी है आपको स्टेप बाय स्टेप समझाने की। अगर वीडियो हेल्पफुल हो तो लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें ऐसी और नई वीडियोस देखने के लिए। और फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye. Thank you for watching guys.